Welcome to my channel. मेरा नाम है मृदुला और आज हम डिस्कस करने वाले हैं फार्मास्यूटिकल इनकॉम्पैटिबिलिटी के बारे में। तो बेसिकली फार्मास्यूटिकल इनकॉम्पैटिबिलिटी क्या होती है? तो इनकॉम्पैटिबिलिटी बेसिकली रेफर करती है कि जब दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस को हम मिक्स करते हैं और उनका नेचर ऑपोजिट होता है, यानी हम कह सकते हैं कि अगर वो एंटागोनिस्टिक नेचर के होते हैं तो एक अनडिज़ायरेबल प्रोडक्ट फॉर्म होता है, जिसकी वजह से जो भी हम फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट बना रहे हैं मिक्स करके उनकी सेफ्टी जो है वो अफेक्ट होती है, साथ ही जो थेरापेटिक इफेक्ट उसको प्रोड्यूस करना है वो प्रोड्यूस नहीं कर पाता और अपीयरेंस भी जो है वो चेंज हो जाती है। तो बेसिकली फार्मास्यूटिकल इनकॉम्पैटिबिलिटी जो है वो तीन तरह की होती है। पहली हो गई फिजिकल इनकॉम्पैटिबिलिटी, सेकंड हो गई केमिकल इनकॉम्पैटिबिलिटीज़ और थर्ड हो गई therapeutic incompatibilities. One by one अब हम देखेंगे कि ये सारे इनकॉम्पैटिबिलिटीज़ कैसे होते हैं। तो सबसे पहले फिजिकल इनकॉम्पैटिबिलिटी, तो ये बेसिकली जब दो या दो से ज़्यादा नॉन कॉम्पैटिबल सब्सटेंसेस को मिक्स करते हैं तो वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं और ये बेसिकली तब होता है जब मतलब ये फिजिकल इनकॉम्पैटिबिलिटी तब देखने को मिलती है जब बेसिकली किसी मेडिसिन की कंपाउंडिंग की जा रही हो, मतलब मेज़र करके एक मेडिसिन प्रिपेयर किया जा रहा हो। तो बेसिकली जब हम मेडिसिन की कंपाउंडिंग कर रहे हैं और वो मेडिसिन का जो फॉर्म है वो कुछ भी हो सकता है, सॉलिड, लिक्विड, ठीक है। तो जब उसमें दो इनकॉम्पेटेबल या दो से ज़्यादा इनकॉम्पेटेबल कंपोनेंट्स को जब हम मिक्स करते हैं तो उनके बीच में जो इंटरेक्शन होता है वो बिल्कुल विजिबल चेंज दिखाता है। जैसे कि या तो कलर चेंज हो जाएगा, ओडोर चेंज हो जाएगा या फिर टेस्ट चेंज हो जाएगा। जो विस्कोसिटी है, अगर लिक्विड है और लिक्विड और सॉलिड फॉर्म्स को मिक्स कर रहे हैं, कंपोनेंट्स को मिक्स कर रहे हैं, तो विस्कोसिटी अलग हो सकती है या फिर जो प्रोडक्ट है उसके अपीयर। तो डिफरेंट तरीके हैं जिसकी वजह से जो है फिजिकल इनकॉम्पेटिबिलिटी जो है वो अराइज होती है डिफरेंट डिफरेंट ड्रग्स में। जिसमें सबसे पहला हो गया इनसॉल्युबिलिटी, यानी कि कह सकते हैं कि जो हमने व्हीकल यूज़ किया उसमें जो प्रिस्क्राइब्ड ड्रग है वो इनसॉल्युबल है। तो ये जो सॉल्युबिलिटी है वो किस किस वजह से अफेक्ट होती है, तो पीएच में चेंज हो जाए या फिर सर्फेक्टेंट यूज़ किया जा रहा हो जो कि ड्रग को व्हीकल में इनसॉल्युबल बना रहा हो, या फिर कोई केमिकल रिएक्शन हो जाए, या फिर जो है कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हो जाए, या फिर को सॉल्वेंट के यूज़ की वजह से ये केसेस जो सॉल्युबिलिटी है वो अफेक्ट होगी। जैसे कि कुछ ड्रग्स है, सल्फर, एंटीबायोटिक्स और कुछ कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स है, वो वाटर में इनसॉल्युबल होते हैं और उनको जो है वो वाटर से वेट करना डिफ़िकल्ट होता है, इसीलिए उसमें फिर वेटिंग एजेंट ऐड किया जाता है ताकि ये वाटर में डिज़ोल्व हो जाए। सेकेंड जो फैक्टर है वो है इमिसिबिलिटी ऑफ लिक्विड्स।
जैसे इमल्शन, क्रीम, लोशन या कुछ ऑइंटमेंट्स जो हैं उसमें आ, उस केस में आ, जब हम ये प्रिपेयर करते हैं तो वाटर और ऑयल यूज़ कर रहे होते हैं, तो वहाँ पे जो ये वाटर और ऑयल है वो इमिसिबल होता है। इमिसिबिलिटी जो है वो क्यों होती है? तो अगर इम्प्रॉपर या फिर इनकम्प्लीट मिक्सिंग की गई हो या फिर जो भी सब सर्फेक्टेंट है उसकी जो क्वांटिटी है वो प्रॉपर अमाउंट में ना हो और उस जो भी इमल्शन प्रिपेयर कर रहे हैं उसके लिए सूटेबल ना हो, या फिर जो मिक्सचर के कंस्टिट्यूएंट है उनमें माइक्रोबियल ग्रोथ हो चुकी हो, या फिर जो मिक्सचर है उसको इन अप्रोप्रिएट टेम्परेचर पे स्टोर किया गया हो, तो इन सारे फैक्टर्स की वजह से इमिसिबिलिटी जो है वो अराइज हो सकती है। तो इमिसिबिलिटी जो है वो इमल्सिफाइंग एजेंट यूज़ करके, ये इमल्सिफाइंग एजेंट क्या करेगा कि जो ऑयल और वाटर है उसको मिसिबल होने में हेल्प करता है, उनकी टेंडेंसी मिक्स होने की इंक्रीज़ करता है। तो इमिसिबिलिटी को हम इमल्सिफाइंग एजेंट यूज़ करके ओवरकम कर। थर्ड फैक्टर है प्रेसिपिटेशन। जब कोई भी ड्रग है हमने सेलेक्ट किया जब किसी भी ड्रग को, तो वो किसी भी सॉल्यूशन में तभी प्रेसिपिटेट करता है अगर वो सॉल्वेंट जिसमें कि वो इनसॉल्युबल है उसको सॉल्यूशन में ऐड किया जाए। जैसे कि टिंचर को जिसके अंदर रेजिनस मैटर प्रेजेंट होता है उसको वाटर में ऐड करेंगे तो जितने रेजिन्स हैं वो अलग ही आपको एक साथ इकट्ठे होके एक इनडिफ्यूजिबल प्रेसिपिटेट फॉर्म कर देते हैं। अब इसको कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं? तो बेसिकली हम इसमें क्या करेंगे कि जो अनडाइल्यूटेड टिंचर है उसको धीरे धीरे विगरस शेकिंग के साथ डाइल्यूटेड सस्पेंशन या थिकनिंग एजेंट में ऐड करेंगे और फिर सॉल्यूशन प्रिपेयर करेंगे तो वो ईजिली बन जाएगा। दूसरा है कि वाटर को फिर अगर अल्कोहलिक सॉल्यूशन वॉलेटाइल पोर्शन होता है ऑयल का वो प्रेसिपिटेट हो जाता है। फोर्थ जो फैक्टर है वो है आपका जो सॉलिड मिक्स होता है ड्रग स्टेट में वो लिक्विफ लिक्विफाई हो जाए, मतलब कि इस प्रोसेस को यूटेक्सिया बोलते हैं। जिन भी सॉलिड्स के लो मेल्टिंग पॉइंट होती है, कभी कभी वो जब उसको मिक्स किया जाता है तो वो तुरंत ही लिक्विड फॉर्म में आने लगती है, क्योंकि एक यूटेक्टिक मिक्सचर फॉर्म हो जाता है या फिर वाटर लिबरेट होने लगता है। जैसे कि मेंथॉल, थाइमॉल, कैम्फर, फिनॉल, ये सब जो है यूटेक्टिक मिक्सचर फॉर्म करते हैं, यानी कि एक सॉफ्ट मास या लिक्विड फॉर्म कर देते हैं। जो हाइड्रेट्स हैं, जैसे कि कंपाउंड जिनका वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है, आ, वो जो है वो वाटर लूज करना स्टार्ट कर देते हैं जब वो उनका टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज होता है या फिर ह्यूमिडिटी डिक्रीज होती है। तो कुछ ऐसे भी सब्सटेंस हैं जो लिक्विड हो जाते हैं जब उनको आ, मिक्स किया जाता है। ठीक है, तो ये सारे जो हैं वो फिजिकल इनकॉम्पेटिबिलिटी को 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 राइज करते हैं। अब ये जो फिजिकल इनकॉम्पेटिबिलिटी है उन किस मेथड्स के थ्रू हम रिमूव कर सकते हैं? तो सबसे पहला हो गया इमल्सिफिकेशन। अगर हम इमल्सिफाइंग एजेंट ऐड करते हैं तो जो ऑयल्स और वाटर होता है उसकी मिसिबिलिटी को हम इंक्रीज कर सकते हैं। दूसरा है सस्पेंडिंग एजेंट ऐड करके, ये बेसिकली उन लिक्विड प्रिपरेशंस में ऐड किया जाता है जिसमें इनडिफ्यूजिबल सॉलिड्स होते हैं और इनको सस्पेंडिंग एजेंट को ऐड करने की वजह से जो उनकी थिकनेस है प्रिपरेशन की वो यूनिफॉर्म हो जाती है, क्योंकि काफ़ी देर तक ये सब्सटेंसेस जो सस्पेंडिंग एजेंट है उनको यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रखता है। वेटिंग एजेंट ऐड करके ये जो है, जो प्रोडक्ट्स जो वाटर में डिज़ोल्व नहीं होते या उनसे उन पे हल्का सा भी मतलब कि वाटर की वजह से मॉइस्चर नहीं आता है तो उस केस में हम वेटिंग एजेंट्स यूज़ कर सकते हैं जो कि जो पाउडर्स जो इंसॉल्युबल होते हैं वाटर में उनको सॉल्युबल बनाया जा सकता है। रेजिनस टिंचर को ऐड करके, यानी अनडाइल्यूटेड टिंचर को धीरे धीरे विगरस शेकिंग के साथ जब डाइल्यूटेड रेजिनस टिंचर में ऐड सस्पेंशन में ऐड किया जाता है तो इससे क्या होगा कि जो क्लॉट्स होते हैं रेजिन्स के वो फॉर्म नहीं होते और इजीली जो है वो प्रिपरेशन तैयार हो जाती है। ऐड करके सपोज करिए हम इमल्शन प्रिपेयर कर रहे हैं तो इमल्शन में क्या है, ऑयल और वाटर दोनों है। अब ऑयल और वाटर जो दोनों है वो किसी एक सॉल्वेंट के साथ दोनों डिजॉल्व हो सकते हैं, तो वो कॉमन सॉल्वेंट जब हम ऐड करते हैं तो वो ऑयली फेस और एक्वस फेस को डिजॉल्व कर देता है और जो इमल्सिफाइंग एजेंट भी हम यूज़ कर रहे हैं उस ऑयल और वाटर को मिक्स करने के लिए उसको भी डिजॉल्व कर देता है और एक ऐसा इमल्शन फॉर्म करता है जो कि सिर्फ वन फेज का होता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे केमिकल इनकॉम्पेटिबिलिटीज़ के बारे में। तो ये तब होता है जब जो भी प्रिस्क्राइब इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनके अंदर जो है वो केमिकल रिएक्शंस हो जाता है जिसकी वजह से एक टॉक्सिक प्रोडक्ट फॉर्म होता है। ये इंटरेक्शंस जो है वो इमीडिएटली भी होते हैं जब कंपाउंडिंग किया जा रहा हो ऑक्सीडेशन की वजह से या एसिड बेस रिएक्शन की वजह से, हाइड्रोलिसिस की वजह से या फिर हाइड्रोलिसिस एसिड बेस रिएक्शन या फिर दो से तीन रिएक्शंस जो है वो एक साथ हो रहे हो और ये जो है नोटिसेबल होते हैं, या तो वो प्रेसिपिटेट फॉर्म कर देते हैं या फिर इफरवेसेंस रिलीज होता है, मतलब कि गैस रिलीज होता है, या वो डिकम्पोज कर जाते हैं, कलर चेंज हो जाता है या फिर एक्सप्लोजन होता है। ठीक है, तो इस तरह के जो इमीडिएट टाइप ऑफ इनकॉम्पेटिबिलिटी होती है केमिकल रिएक्शन की वजह से उसे इमीडिएट इनकॉम्पेटिबिलिटी कहते हैं। लेकिन अगर ये रिएक्शन जो है जो प्रिस्क्राइब इंग्रेडिएंट्स के मिक्सिंग की वजह से हो रहा है वो थोड़े टाइम बाद अगर उसमें देखने को मिलता है प्रोडक्ट में तो उसे डिलेड इनकॉम्पेटिबिलिटी बोलते हैं। बेसिकली ये इनकॉम्पेटिबिलिटी जो है वो केमिकल रिएक्शन की वजह से हो रही है, तो देखते हैं कि वो कैसे होता है। सबसे पहले ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन। तो जब भी प्रिस्क्रिप्शन मिक्सचर को मिक्स किया जाता है तो यूजुअली अगर एयर या फिर एक्सेसिव स्टोरेज टेम्परेचर हो, लाइट हो, या ओवर डाइल्यूशन हो गया हो, या पीएच इनकरेक्ट हो, या कोई और कैटलिस्ट प्रेजेंस हो, तो उस केस में ऑक्सीडेशन हो जाता है। अगर हम तो अगर सपोज़ करिए कि जो भी हमने प्रिपरेशन तैयार कर रहे हैं उसमें कोई कैटलिस्ट ऐड किया गया हो तो उस केस में कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट्स यूज़ कर सकते हैं उस ट्रेस मेटल आयन कैटलिस्ट को काउंटरैक्ट करने के लिए, जैसे डाइसोडियम एडिटेट या फिर सोडियम कैल्शियम एडिटेट।
अगर हम बात करें तो फैट्स या फिर ऑयल्स या फिनोलिक सब्सटेंसेस, एल्डिहाइड और विटामिन्स में क्या होता है, कभी-कभी ऑटो ऑक्सीडेशन हो जाता है। तो इस केस में propyl gallate, thymol, butylated hydroxy anisole, butylated hydroxytoluene वगैरह यूज़ करके इस चीज़, इस ऑटो ऑक्सीडेशन को प्रिवेंट किया जा सकता है। केमिकल इनकॉम्पेटिबिलिटी है वो एसिड बेस रिएक्शन की वजह से हो सकता है। तो ये रिएक्शन बेसिकली जो है या तो प्रेसिपिटेट फॉर्म करेंगे या गैस फॉर्मेशन होगा या फिर कलर चेंज होता है, ठीक है। तो प्रेसिपिटेशन में क्या होता है कि जो एल्कलॉइड सॉल्ट्स होते हैं वो सॉल्युबल होते हैं वाटर में, लेकिन एल्कलॉइडेड बेसिस जो होते हैं वो इनसॉल्युबल होते हैं वाटर में और फ्री, फ्रीली सॉल्युबल होते हैं ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में। तो जब अल्कलाइन सब्सटेंसेस को ऐड किया जाता है एल्कलॉइडल सॉल्ट सॉल्यूशन में तो फ्री अल्कलॉइड जो है वो प्रेसिपिटेट के फॉर्म में सेपरेट हो जाते हैं। सेकंड जो है uh, बात करेंगे कि इवेल्युएशन ऑफ गैस। तो एसिड बेस्ड रिएक्शन में जो है वो गैस इवॉल्व होता है। तो जब भी इंग्रेडिएंट्स को मिक्स किया जा रहा हो तो केमिकल रिएक्शन की वजह से गैसेस जो है वो प्रोड्यूस हो सकते हैं। जैसे कि जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो इवॉल्व करता है अगर कार्बोनेट और एसिड जो है किसी एक्वस मीडिया में प्रेजेंट हो तो उनके बीच में जब रिएक्शन होता है तो, तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है। या फिर जब para aminosalicylic acid syrup जो है उसका डिकम्पोजिशन होता है उस केस में भी कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो रिलीज होता है। दूसरे एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो जब बोरिक एसिड जो है वो ग्लिसरीन के प्रेजेंस में ग्लिस ग्लिसरोबोरिक एसिड फॉर्म करता है तो ये जो है फिर बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्ट करता है जिसकी वजह से गैस रिलीज होती है। इस रिएक्शन की वजह से थर्ड विजिबल चीज़ जो होती है वो है कलर चेंज, यानी कि जो भी हमारा फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट है उसमें कलर चेंज देखने को मिलता है। तो जो सिंस जो फार्मास्यूटिकल प्रैक्टिस है उसमें बहुत सारे डाइज यूज़ करते हैं और उनका जो कलर है उनके आयनाइजेशन के पे डिपेंड करता है। और ये आयनाइजेशन किस पे डिपेंड करता है, जो सॉल्यूशन का पीएच है। जैसे कि फिनोप्थिलीन जो है वो कलरलेस होता है एसिड सॉल्यूशन में, लेकिन रेड होता है अल्कलाइन मिक्सचर में। तो इस तरह के इनकॉम्पिटिबिलिटीज़ को करेक्ट किया जा सकता है एक suitable buffer buffering agent add करके, या फिर जो भी व्हीकल है उसको चेंज करके, जिससे कि फ्री एसिड्स या फिर फ्री बेसिस जो है वो सॉल्ट से नहीं फॉर्म हो, ठीक है। तो जो केमिकल इनकॉम्पेटिबिलिटी होती है वो हाइड्रोलिसिस की वजह से। तो हाइड इसमें क्या होता है कि जब बहुत सारे ऐसे सब्सटेंसेस हैं जो वाटर में हाइड्रोलाइज हो जाते हैं और उनका रिएक्शन जो है वो और ज़्यादा इन्हांस हो जाता है, मतलब ये हाइड्रोलिसिस का रिएक्शन और फास्ट हो जाता है अगर हीट की वजह से या कैटलिस्ट की वजह से, हाइड्रोजन आयन या फिर हाइड्रोलिसिस आयन की वजह से। और ऐसे सब्सटेंसेस के एग्जाम्पल है जैसे ईस्टर, अमाइड्स, मेटल जैसे कि जिंक और आयरन, ये सारे जो है वो वाटर में हाइड्रोलाइज हो जाते हैं अगर हीट हो, कैटलिस्ट हो, हाइड्रोजन आयन हो या फिर हाइड्रोक्सिल आयन की वजह से ये रिएक्शंस और भी फास्ट हो जाते हैं। फोर्थ है एक्सप्लोजिव कॉम्बिनेशन। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो है वो केमिकली रिएक्टिव होते हैं रिड्यूसिंग एजेंट के साथ, और कुछ और ऐसे कॉम्बिनेशंस अगर कर दिए जाए जो भी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट है उनमें ऐसे इंग्रेडिएंट यूज़ किया जाए जो कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो और एक रिड्यूसिंग एजेंट हो, तो इस केस में एक्सप्लोजन देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट जो है वो रेसिमाइजेशन। रेसिमाइजेशन बेसिकली क्या होता है कि जैसे कि कोई भी सब्सटेंस है तो वो सब्सटेंस क्या होगा कि बिना किसी केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन के चेंज के वो ऑप्टिकली एक्टिव फॉर्म से ऑप्टिकली इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन जब ऐसा होता है तो उस केस में जो फार्मास्यूटिकल एक्टिविटी होती है वो रिड्यूस हो जाती है। जैसे कि एड्रेनलिन, एफिड्रीन, नॉर एपिनेफ्रिन जो है रिएक्शन होने की वजह से ऑप्टिकली एक्टिव से ऑप्टिकली इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। कुछ अदर चेंजेस की बात करें तो बहुत सारे अदर केमिकल इनकॉम्पेटिबिलिटी है जो कि सीमेंटेशन या फिर हीट या कोल्ड की वजह से हो सकता है, या पॉलीमराइजेशन की वजह से हो सकता है, डबल डिकम्पोजिशन की वजह से हो सकता है, सब्सटीट्यूशन या एडिशन की वजह से हो सकता है, जिससे कि फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट जो है वो यूजलेस हो जाते हैं, मतलब उनकी थेरेपेटिक एफिकेसी रिड्यूस हो जाती है या फिर वो सेफ नहीं होते हैं। नेक्स्ट है थेरेपेटिक इनकॉम्पेटिबिलिटी। ये बेसिकली तब होती है जब किसी पेशेंट को जो ड्रग या फिर जो प्रिस्क्राइब्ड ड्रग है उन दोनों का नेचर अलग हो और जिसकी वजह से जो उसका पर्पस है, जो इफ़ेक्ट प्रोड्यूस करने का, वो ना प्रोड्यूस करके वो या तो बहुत मिनिमम कोई इफ़ेक्ट प्रोड्यूस कर रही है या फिर कुछ भी नहीं, पेशेंट पे किसी तरह का कोई इफेक्ट नहीं। तो कुछ कॉमन थेरेपेटिक इनकॉम्पेटिबिलिटी है डोजेज एरर। बहुत सारे serious type of doses errors जो है वो अराइज हो सकते हैं जब किसी भी मेडिकेशन का जो ओवरडोज डिस्पेंस कर दिया जाए। इसीलिए जब भी प्रिस्क्रिप्शन जो है फार्मासिस्ट के पास जाता है तो उसको केयरफुली ये चेक करना चाहिए कि किस तरह की मेडिसिन जो है वो प्रिस्क्राइब की गई है और कितना स्पेसिफिक डोज जो है वो पेशेंट को देना है। ठीक है। सेकंड है रॉन्ग डोज या फिर डोजेस फॉर्म। बहुत सारे ड्रग्स जो है वो सिमिलर होते हैं नेम्स में, लेकिन uh, जो uh, जब उनको डिस्पेंस किया जाता है तो रॉन्ग ड्रग जो है वो डिस्पेंस हो सकती है। जैसे कि पेडनी सोन और पेडनीसोलोन, डिजॉक्सिन एंड डिजिटॉक्सिन। बहुत सारे ऐसे ड्रग्स हैं जो कि मार्केट में अलग अलग अमाउंट में जो है वो अवेलेबल है, जैसे कि जैसे कि फाइव मिलीग्राम, टेन मिलीग्राम, तो इस तरह से उनकी क्वांटिटी जो है वो अलग अलग होती है। तो सपोज़ करिए कि किसी भी पेशेंट को ड्रग डिस्पेंस करने के लिए एक अगर प्रिस्क्रिप्शन आए और उसमें डोजेस का अमाउंट ना मेंशन हो तो उसको क्लियरली वो चीज़ जो फार्मासिस्ट को क्लियर कर लेना चाहिए, उसके हिसाब से जो है वो ड्रग को डिस्पेंस करना चाहिए। नेक्स्ट है कॉन्ट्रा इंडिकेटेड ड्रग्स। बहुत सारे ऐसे ड्रग्स हैं जो कि किसी पार्टिकुलर डिसीज़ के लिए कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होते हैं और या फिर कोई पेशेंट है उसके लिए एलर्जिक होता है, तो इस अगर इस चीज़ को ध्यान में नहीं रखा जाए तब भी थेरेपेटिक इनकॉम्पेटिबिलिटी हो सकती है। जैसे कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स जो है वो उन पेशेंट जिसको पेप्टिक अल्सर होता है उसमें कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती है। नेक्स्ट है सिनर्जिस्टिक एंड एंटागोनिस्टिक ड्रग। तो ये जो डेलिबरेटली हो सकती है या बाई मिस्टेक हो सकता है। सिनर्जिक इफेक्ट बेसिकली रेफर करती है कि जब दो ड्रग्स को कंबाइन करते हैं तो जो इफेक्ट प्रोड्यूस करना है ड्रग को सेपरेटली वो जो है वो इन्हेंस हो जाती है। जैसे कि एस्पिरिन और पैरासीटामोल जो है वो एनाल्जेसिक एक्टिविटी को इंक्रीज कर देते हैं अगर कॉम्बिनेशन में दिए जाए। पेनिसिलिन और स्ट्रेप्टोमाइसिन जो है वो एंटी बैक्टीरियल एक्टिविटी को इंक्रीज कर देती है, यानी कि बैक्टीरियल ग्रोथ को प्रिवेंट करने में और ज़्यादा इफेक्टिव हो जाती है अगर कॉम्बिनेशन में दिए जाते हैं। एंटागोनिस्टिक बेसिकली रेफर करता है कि जब दो ड्रग्स को एक साथ दिया जाए तो वो दो जो ड्रग का ओवरऑल इफेक्ट आना है उसको वो रिड्यूस कर देती है या एक दूसरे के जो इंडिविजुअल इफेक्ट है उसको भी रिड्यूस कर देती है। जैसे एस्पिरिन और प्रोबेनेसिड को अगर एक साथ दिया जाए तो दोनों एंटी गाउट एजेंट्स हैं, तो अगर प्रिस्क्राइब कर दिया जाए तो इनका कॉम्बिनेशन जो है वो न्यूट्रलाइजेशन इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा, मतलब किसी तरह का कोई भी थेरापेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं होगा, पेशेंट को किसी तरह का कोई भी रिलीफ नहीं मिलेगा। नेक्स्ट है ड्रग इंटरेक्शन। तो ये जो है अगर एक ड्रग जो है और दूसरा ड्रग एकदम साइमल्टेनियसली किसी पेशेंट को दिया जाए तो उस केस में जो है वो ड्रग इंटरेक्शन हो सकता है, जिसकी वजह से थेरेपेटिक एक्टिविटी जो है वो अफेक्ट हो सकती है। जैसे कि अगर सी एन एस स्टिमुलेंट और सी एन एस डिप्रेसेंट को एक साथ दिया जाए या कॉलिनर्जिक या एंटी कॉलिनर्जिक ड्रग को एक साथ दिया जाए तो दोनों इंटरेक्ट करेंगे और इन, इस इंटरेक्शन की वजह से थेरेपेटिक इफेक्ट जो है वो ज़ीरो हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि एक ड्रग जो है वो सी एन एस को स्टिमुलेट कर रही है, दूसरा डिप्रेस कर रही है, तो स्टिमुलेशन डिप्रेशन अगर एक साथ हो रहा है तो यानी कि वहाँ पे न्यूट्रल इफेक्ट हो जाएगा। सारे फैक्टर्स जो है वो थेरेपेटिक इनकॉम्पेटिबिलिटी को राइज करते हैं। जो ये अनडिजायर्ड ड्रग इंट्रैक्शंस है इसको बेसिकली करेक्ट किया जा सकता है। जो डोजेस फॉर्म डोज दिया जा रहा है पेशेंट को उनको प्रॉपरली एडजस्ट करके, या अगर इंटरेक्शन जो अगर डिटेक्ट हो रहा है तो वो फार्मासिस्ट केयरफुली चेक करे कि ये दोनों एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट तो नहीं करेंगे, इस तरह से प्रिवेंट किया जा सकता है। तो ये था अबाउट आपकी इनकॉम फार्मास्यूटिकल इनकॉम्पेटिबिलिटीज़ के बारे में। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर और कमेंट करें। Thank you for watching.